Hello everybody, welcome back to Quant Study. I am Mujasim Akhtar. तो जैसे कि आप लोगों को पता है, मैंने ऑलरेडी आपको आर्टिकल्स, डिटरमाइनर्स, स्पेलिंग्स और Synonyms, Antonyms का पार्ट वन और पार्ट टू करवा दिया है। आज हम पार्ट टू करने वाले हैं। पार्ट टू भी ऑलरेडी आ चुका है, सॉरी। आज हम पार्ट थ्री करने वाले हैं। पार्ट टू में हमने डिस्कस किया था कुछ Synonyms और पार्ट थ्री में हम कुछ Antonyms डिस्कस करेंगे जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो हम स्टार्ट करते हैं वीडियो के साथ। अगर आपने पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप देख सकते हैं और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि आपको जो है नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी। Okay, so let's start the video. तो जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि मैं आपको क्वेश्चंस देता ही देता हूँ। ये जो क्वेश्चंस हैं आपने इनके आंसर्स ढूंढने हैं, या तो कुछ इनमें से मैंने ऑलरेडी करवा दिए हैं, तो इनके आंसर्स मैं वीडियो के एंड पे भी नहीं दूंगा। जो इसके बाद जो पार्ट होगा उसमें मैं आपको इनके आंसर्स बताऊंगा। तो क्वेश्चन क्या है? Each of the following words is followed by four possible synonyms. Pick up the correct synonym for each word. आपको इनमें कुछ नहीं करना, आपने इनको इनमें क्या करना है, आपने सिनोनिम बताना है सिंपली, ठीक है। तो पहला जो वर्ड है वो है हमारे पास एनिग्मेटिक। इसके पास मतलब इसके ऑप्शंस जो हैं वो पहला option elusive, puzzling, pithy and complicated. आपने इनमें से किसी एक पे मतलब आ, किसी एक का आंसर बताना है, जिसको सबके आएंगे वो सभी के बताना। दूसरा हमारे पास है इनफेलिबल। तो ऑप्शन ए है आपके पास authentic, option B outspoken, option C weak and option D perfection. तीसरा आपके पास है एक्सटीरियर। ऑप्शन ए आपके पास deceptive, option B superficial, option C quarrelsome and option D vindictive. Okay, तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तो आज हम कुछ Antonyms प्रैक्टिस करने वाले हैं, विच मीन्स मतलब ये जो है पुराने वो पेपर्स से आ, मतलब लेके आया हूँ। तो पहला जो आपके पास है वो है डियर। डियर का मीनिंग क्या होता है? जिसकी बहुत ज़्यादा वैल्यू रखी जाती है ना। तो आपको बताना है इन ऑप्शंस में से कि करेक्ट कौन सा हो जाएगा यहाँ पर। तो ऑप्शन ए आपके पास क्या है? प्राइसलेस। ऑप्शन बी क्या है? फ्री। ऑप्शन सी क्या है? वर्थलेस। एंड ऑप्शन डी क्या है? चीप। प्राइसलेस भी नहीं हो सकता क्योंकि कुछ तो वैल्यू होगी ना इसके एंटोनियम की, है ना। डियर अगर होता है जिसकी बहुत ज़्यादा वैल्यू है, लेकिन कुछ तो वैल्यू होगी। तो ऑप्शन, ये ऑप्शन बी जो है फ्री भी नहीं हो सकता, वर्थलेस भी नहीं हो सकता। तो ऑप्शन डी मिल रहा है जिसकी कुछ कुछ तो वैल्यू होगी, मतलब चीप, बहुत बहुत कम वैल्यू, ठीक है। उसके बाद दूसरा होता है, दूसरा जो है हमारे पास वो है फ्लेगेशियस। तो फ्लेगेशियस होता है बहुत ही बदतमीज़ तरह का इंसान। तो इसमें जो है ऑप्शंस क्या है हमारे पास, एंटोनियम आपको बताना है, आपको सिनोनियम नहीं बताना है यहाँ पे। ऑप्शन ए है इनोसेंट, ऑप्शन बी है वैपिड, ऑप्शन सी है इग्नोरेंट एंड ऑप्शन डी है फ्रिवलस। तो डेफिनेटली यहाँ पर जो इनोसेंट है यही आएगा, क्योंकि इनोसेंट जो होता है वो आपको पता है कि इसका मीनिंग क्या है, पहले भी हम पढ़ चुके हैं। उसके बाद लाइबिलिटी, लाइबिलिटी क्या होता है? रिस्पॉन्सिबिलिटी टुवर्ड्स, मतलब जो प्रॉपर्टी होती है उसके, मतलब उसके लिए हमारी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है इंग्लिश के हिसाब से, उसको हम लाइबिलिटी कहते हैं। एंड इसका जो uh, मतलब एंटोनियम आएगा वो आप सभी लोगों को पता ही होगा। ऑप्शन ए है प्रॉपर्टी, ऑप्शन बी है एसेट, और ऑप्शन सी है डेट एंड ऑप्शन डी है ट्रेजर। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो एसेट हो जाएगा, जिसका मीनिंग इसके टोटली अपोजिट होता है, लाइबिलिटी के टोटली अपोजिट होता है, एसेट होता है the property that we own, right. उसके बाद फिफ्टीन विच मीन्स फोर्थ इस सीरीज़ में जो है वो है एनकरेज। एनकरेज का मीनिंग क्या होता है? एनकरेज का मीनिंग होता है मतलब आ, किसी को बढ़ावा देना किसी चीज, किसी भी चीज़ में। तो इसका जो ऑपोजिट है वो क्या आएगा, आपको खुद ही दिख रहा होगा ऑप्शन सी में डिस्करेज, इसका करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डिस्करेज, एंटोनियम, ठीक है ना। उसके बाद मतलब फिफ्थ जो इस सीरीज़ में है वो है मैटिकुलस। तो मैटिकुलस का मीनिंग क्या होता है? मैटिकुलस होता है कोई बहुत ज़्यादा अटेंटिव है, अवेयर है किसी चीज़ के बारे में, तो उसको हम मैटिकुलस कहते हैं, ठीक है। तो इसका ऑपोजिट अगर हम देखें तो म्यूचुअल जो है, म्यूचुअल तो कुछ और होता है, शैगी, मैरिट्रिशियस भी कुछ और होता है, ठीक है। स्लोवेनली आपको पता है, स्लोवेनली क्या होता है, जो किसी चीज़ को आ, मतलब लेजीली करता है, अटेंटिव नहीं होता है, अवेयर नहीं होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी आपने करेक्ट करना है, क्योंकि आपने एंटोनियम बताना है, ठीक है। ओके, तो नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट स्लाइड।
हाँ, तो यहाँ पर जो है कल्पेबल है आपके पास, जिसका मीनिंग होता है जिस इंसान पे या किसी भी चीज़ पे भी कह सकते हैं हम ब्लेम कर सकते हैं। लेकिन अब यहाँ पर ऑप्शन बी आपके पास ब्लेमलेस है, तो आप ये सोचेंगे कि ब्लेमलेस इसका करेक्ट हो जाएगा, लेकिन वहाँ यहाँ पर इससे भी एक एक्यूरेट वर्ड है जो कि है डिफेंडेबल, मतलब वो खुद को उस चीज़ से डिफेंड, मतलब डिफेंड कर सकता है, ठीक है। तो कल्पेबल का जो है एंटोनियम क्या हो जाएगा, डिफेंडेबल, ठीक है जी। उसके बाद हमारे पास क्या है, अवेयर, ठीक है। अवेयर तो आपको पता ही है क्या होगा, अवेयर भी यही होता है किसी चीज़ में अटेंटिव होना। तो ऑप्शंस इसके एंटोनियम्स के आपके पास क्या है, ऑप्शन ए है अनसर्टन, ऑप्शन बी है इग्नोरेंट, ऑप्शन सी है श्योर और ऑप्शन डी है डाउटफुल। आपको पता है अनसर्टन क्या होता है, अनसर्टन होता है जिसमें हम श्योर नहीं होते हैं, डाउटफुल होता है, डाउटफुल भी वही होता है, और श्योर जो होता है वो जिसमें हम श्योर होते हैं। तो अवेयर का इनमें से कोई एंटोनियम तो हो नहीं सकता, तो कौन सा होगा फिर? ऑप्शन बी हमारे पास इग्नोरेंट है, तो अवेयर किसी चीज़ के बारे में होना और किसी चीज़ को इग्नोर करना, तो इसमें क्या आएगा हमारे पास, ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट हो जाएगा हमारे पास, ठीक है, ओके जी। उसके बाद बात करते हैं ग्रेसफुल। ग्रेसफुल क्या होता है, हम ग्रेसफुल को आ, मतलब जो पूरी ग्रेस से भरा हुआ होता है, या फिर स्टाइलिश भी बोल सकते हैं एक लैंग्वेज में, तो या फिर स्मूथ उसको बोल सकते हैं हम, ठीक है। तो यहाँ पर जो ऑप्शंस आपके पास दिए हुए हैं, ऑप्शन ए आपके पास rough, option B expert, option C miserable and option D awkward. तो स्मूथ अगर ग्रेसफुल है तो रफ क्या है, इसका ऑपोजिट हो जाएगा ना। रफ क्या होता है, कोई भी ऐसी चीज़ जो मतलब आपको कैसे बताऊं मैं, फॉर एग्जांपल आप मान लीजिए पेजेस की ही बात करते हैं हम, मतलब पेजेस की ही एग्जांपल लेते हैं, तो रफ़ हम किसको कहते हैं, ग्रेसफुल हम कह सकते हैं उस वाले पेज को जो कि हमने फेयर बनाई होती है, ठीक है। तो रफ़ किसको कह सकते हैं हम, जिसमें हमने बहुत ज़्यादा ख़राबी की हुई हो, मतलब कुछ भी, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया ये चीज़। उसके बाद नैडर 62 जो कि इस सीरीज़ में एट्थ है या सेवेंथ है, तो इसका मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग होता है कहीं पे बीच में बहुत ज़्यादा अनसक्सेसफुल हो जाना, इसको कहते हैं नादिर। तो आपको मैं बताना चाहूँगा कि ज़नीथ का जो मीनिंग होता है वो होता है किसी भी पॉइंट पे बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हो जाना, तो इसका जो ऑपोजिट है वो ज़नीथ हो जाएगा, ठीक है जी। उसके बाद बात करते हैं कॉन्सीड। कॉन्सीड क्या होता है? किसी चीज़ को एक्सेप्ट करना कुछ मतलब time के बाद, पहले उसको डिनाई करके एक्सेप्ट कर लेना। तो इसका ऑपोजिट क्या हो जाएगा? सिंपली इसका ऑपोजिट जो है वो रिफ्यूज़ हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं फेमस। फेमस तो आपको पता ही है, पॉपुलर होता है फेमस। तो इसका जो ऑपोजिट है, एक ऑपोजिट नोटोरियस जो है, नोटोरियस मैं आपको बताना चाहूँगा कि नोटोरियस का मीनिंग होता है वो जो बहुत ज़्यादा डिसरिस्पेक्टेड हो या फिर मतलब जिसको कोई ज़्यादा जानता वानता नहीं हो, उसको कहते हैं हम नोटोरियस। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बी ऑप्शन, ठीक है जी। उसके बाद बात करते हैं 65 जो हमारे पास एक्सपैंड है, विच मीन्स इस सीरीज़ में अलेवेंथ या ट्वेल्थ होगा। तो एक्सपेंड का मीनिंग क्या होता है? एक्सपैंड का मीनिंग होता है किसी भी चीज़ को थोड़ा बढ़ाना, ठीक है, ओपनली उसको ओपन मतलब करना, ठीक है। तो इसका जो ऑपोजिट है वो क्या हो जाएगा? कॉन्ट्रैक्ट तो नहीं हो जाएगा, कंडेंस तो नहीं, हाँ कंडेंस क्या, कंडेंस का मीनिंग क्या होता है? किसी चीज़ को मतलब एक, एक कंसंट्रेशन में, कम कंसंट्रेशन में लाना, ठीक है। तो इसका जो है करेक्ट हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो I will see you in the next video. Thank you so much. थोड़ी शोर होगी यहाँ पर, उसके लिए सो सॉरी। तो ठीक है, बाय बाय, टेक केयर।